नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में जल्द होगी एक और शिक्षक बहाली, सीएम नीतीश ने सभी को दी Rakshabandhan की बधाई। Bihar में कोचिंग संस्थानों को लेकर DM को मिला ये खास अधिकार। राजकीय शिक्षक पुरस्कार के लिए राज्य से 20 शिक्षक हुए चयनित। एशिया कप में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मुकाबला पर Hardik pandya का बड़ा बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में जल्द होगी एक और शिक्षक बहाली। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य में एक और शिक्षक बहाली को लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि इसको लेकर विभाग की ओर से राज्य के प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में रिक्त पदों की जानकारी जिलावार हासिल कर ली है और फिलहाल इन रिक्त पदों की संख्या को विभागीय स्तर पर समायोजित किया जा रहा। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार शिक्षक नियोजन की घोषणा सितंबर अंतिम हफ्ते अथवा अक्टूबर के पहले सप्ताह के बीच की जा सकती है। यह नियुक्तियां भी बीपीएससी यानी कि Bihar लोक सेवा आयोग के माध्यम से ही करवाई जाएंगी। मिली जानकारी के अनुसार सर्वाधिक नियुक्तियां माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में प्रस्तावित किए जाने की संभावना है, क्योंकि इनमें सर्वाधिक पद रिक्त हैं। Bihar में कोचिंग संस्थानों को लेकर DM को मिला ये खास अधिकार। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के कोचिंग नियमावली को तैयार कर लिया गया है, जिसके तहत वैसे शिक्षक जो सरकारी स्कूल या संस्थान में पढ़ाते हैं उनकी सेवा कोचिंग संस्थान में नहीं ली जा सकेगी। वहीं DM को भी कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं, जिसके अंतर्गत DM अब कोचिंग संस्थानों की तय फीस में कटौती करने का अधिकार रखते हैं और साथ ही स्कूल व कॉलेज के समय को ध्यान में रखते हुए कोचिंग संस्थानों का समय भी निर्धारित करने का अधिकार रखते हैं। DM DM के पास कोचिंग में अधिकतम विद्यार्थियों की संख्या, आपदा प्रबंधन के मानदंडों को पालन करने की शक्तियां भी दी गई हैं। वह सार्वजनिक हित और सुरक्षा को ध्यान में रखकर कोचिंग संस्थान की गतिविधि भी नियंत्रित कर सकेंगे, यानी कि जरूरत पड़ने पर DM कोचिंग संस्थानों को कोई भी आदेश दे सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विभाग की ओर से कोचिंग नियमावली को वेबसाइट पर अपलोड किया गया है और साथ ही email ID D I R E C T O R S C dot edu at the rate Gmail dot com पर सुझाव भेजने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि इस नई नियमावली के तहत इस कोचिंग संस्थान का पंजीकरण दिया जाएगा, जिसकी प्रत्येक कक्षा का न्यूनतम एरिया 300 वर्ग फुट होगा। सीएम नीतीश ने सभी को दी Rakshabandhan की बधाई। पूरे देश में भाई बहन का पवित्र त्योहार Rakshabandhan मनाया जा रहा है। ऐसे में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी ट्वीट कर सभी को Rakshabandhan की शुभकामनाएं दी गई हैं। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि Rakshabandhan भाई बहन के प्यार और स्नेह का त्योहार है। Rakshabandhan के अवसर पर प्रदेश एवं देशवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Rakshabandhan हिंदुओं का महत्वपूर्ण पर्व है, जो भारत के कई हिस्सों में मनाया जाता है। वहीं वैसे स्थान जहां हिंदू धर्म के लोग रहते हैं, वहां भी इस पर्व को बड़े ही खुशी से मनाया जाता है। राजकीय शिक्षक पुरस्कार के लिए राज्य से 20 शिक्षक हुए चयनित। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार के लिए 20 नाम की घोषणा कर दी गई है। ऐसे में अब इन 20 शिक्षकों को 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के मौके पर राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार देकर सम्मानित किया जाएगा। मालूम हो कि इन शिक्षकों को पुरस्कार के रूप में 15,000 नगद के रूप में एक सॉल और प्रशस्ति पत्र दिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन 20 शिक्षकों को यह पुरस्कार मिलने वाला है उनमें अर्जुन कुमार शाह, संगीता कुमारी, उमेश कुमार यादव, राजीव कुमार, पुष्पा कुमारी, मनीष कुमार, कौशल किशोर, मोहम्मद सफूज मान, संजय कुमार, पूनम कुमारी, संजय कुमार पोद्दार, डॉक्टर पूनम सिन्हा, वैद्यनाथ रजक, नीतू शाही, सुरेश कुमार सिंह, अनिल कुमार, अनूप निरंजन, सुबीर बनर्जी, प्रियंका कुमारी और स्वर्णलता के नाम शामिल हैं। अब आरा तक जाएगी टाटा दानापुर एक्सप्रेस ट्रेन। आरा के सांसद आर के सिंह के आग्रह पर पूर्वोत्तर सेंट्रल रेलवे के द्वारा दानापुर के सीनियर डीओएम को पत्र लिख यह जानकारी दे दी गई है कि अब टाटा नगर से दानापुर जाने वाली ट्रेन Bihar के आरा स्टेशन तक जाएगी, जिसमें दक्षिण Bihar express train, Rajendra Nagar Howrah Rajendra Nagar express और पटना हटिया पाटलिपुत्र एक्सप्रेस ट्रेन शामिल है। हालांकि वर्तमान में इसकी शुरुआत कब की जाएगी उसको लेकर कोई तिथि घोषित नहीं की गई है। ऐसे में बहुत जल्द ही मॉड्यूल तैयार कर लिया जाएगा कि ट्रेन का समय क्या होगा, आरा पहुंचने में कितनी देर लगेगी। बता दें कि ऐसा होने से Bihar और झारखंड के लोगों को काफी आसानी होगी, खासतौर पर उन लोगों को जो टाटा नगर से आरा जाना चाहते हैं। मालूम हो कि इसको लेकर पूर्वोत्तर सेंट्रल रेलवे की ओर से मंजूरी दे दी गई है। पर्यटन सचिव ने गया में पितृपक्ष मेला की तैयारियों का लिया जायजा। Bihar सरकार के पर्यटन विभाग के सचिव अभय कुमार सिंह द्वारा गया जिला पहुंचकर पितृपक्ष मेला 2023 के सफल आयोजन को लेकर किए जा रहे तैयारियों का जायजा लिया गया। इस दौरान उन्होंने सबसे पहले विष्णुपद देवघाट का निरीक्षण किया और फिर विष्णुपद मंदिर से शमशान घाट होते हुए संवाद सदन तक पैदल घूमने के दौरान जो भी कमियां देखी गई उसे दुरुस्त करवाने का निर्देश दिया गया। उन्होंने कहा कि इस वर्ष पितृपक्ष मेला ऐतिहासिक रूप में संपन्न हो, इसको लेकर सभी आवश्यक तैयारी सही समय पर पूरी कर ली जाए। इस दौरान उन्होंने बताया कि बहुत जल्दी Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कर कमल के द्वारा गया जी धाम धर्मशाला का शिलान्यास करवाया जाएगा, जहां 1180 पिंडदानियों या तीर्थ यात्रियों को ठहरने की व्यवस्था रहेगी। उन्होंने बिजली के अनावश्यक गड़े पोल को हटाने का निर्देश दिया। परिसर के बीच में जो भी पुराने स्ट्रक्चर हैं उसे तेजी से डिमोलिश करने को भी कहा और साथ ही नाले के पानी की निकासी की पूरी व्यवस्था को दुरुस्त रखने का आदेश दिया। भागलपुर की बेटी चांदनी ने देश का नाम किया रोशन। आज के दौर में Bihar की बेटी भी हर क्षेत्र में अपना परचम लहराने में सक्षम है। इसी कड़ी में Bihar के भागलपुर की रहने वाली चांदनी, जो आर्थिक रूप से तो काफी कमजोर है, लेकिन उन्होंने कुछ ऐसा कर दिखाया है जिससे न केवल भागलपुर या Bihar बल्कि पूरे देश का नाम रोशन हुआ है। दरअसल कजाकिस्तान में 21 से 26 अगस्त 2023 तक आयोजित विश्व चैंपियन व कैडेट जुजित्सु प्रतियोगिता में चांदनी राज के द्वारा 40 किलो वजन भार निवाजा इवेंट में यूएसए को हराकर अपना नाम कांस्य पदक किया गया है। उनकी इस उपलब्धि पर बीते दिन भागलपुर नाथनगर के शंकरपुर द्वारा दारापुर में चांदनी का स्वागत समारोह आयोजित किया गया, जिसमें दर्जनों खिलाड़ियों और समाज सेवियों ने उन्हें पुष्पगुच्छ और अंगवस्त्र देकर सम्मानित किया। इस दौरान वहां खेल मंत्री जितेंद्र कुमार राय, राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन समेत कई अनेक पदाधिकारी मौजूद रहे, जिन्होंने बधाई दी। NITI Aayog की बैठक में Bihar से पटना विश्वविद्यालय के कुलपति शामिल। विश्वविद्यालयों और संस्थानों में शोध कार्यों को बढ़ावा मिल सके, इसको लेकर आज यानी कि 31 अगस्त को NITI Aayog के सदस्य डॉक्टर वी के सारस्वत की अध्यक्षता में NITI Aayog की एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें Bihar से पटना विश्वविद्यालय के कुलपति को इस बैठक में शामिल होने के लिए बुलावा भेजा गया था। के आज हुए इस बैठक में देश भर से कुल उन्नीस विश्वविद्यालयों के कुलपति शामिल हुए। इस बैठक को लेकर पटना विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर गिरीश कुमार के द्वारा कहा गया कि इस बैठक में राज्य के विश्वविद्यालय और संस्थानों में आज के परिदृश्य में शोध और विकास से जुड़े मुद्दों और चुनौतियों पर बातचीत की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस बैठक के राज्य के विश्वविद्यालयों और संस्थानों में शोध और विकास की संस्कृति को बढ़ावा मिल सकता है। एक सितंबर से बदल जाएगा Bihar से चलने वाली कई ट्रेनों का रूट। वाराणसी जंक्शन पर यार्ड रीमॉडलिंग का कार्य होने की वजह से एक सितंबर से 20 अक्टूबर तक Bihar से गुजरने वाली दिल्ली, पश्चिम बंगाल, झारखंड समेत अन्य राज्यों के लिए जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन के रूटों में परिवर्तन किया गया है, जिसमें एक दो आठ सात पाँच या एक दो आठ सात छह पूरी आनंद विहार नीलांचल एक्सप्रेस, एक नौ तीन दो दो और एक नौ तीन एक चार पटना इंदौर एक्सप्रेस, एक नौ तीन एक तीन और एक नौ तीन दो एक इंदौर पटना एक्सप्रेस, एक तीन दो तीन सात और एक तीन दो तीन नौ पटना कोटा एक्सप्रेस, एक तीन दो तीन आठ और एक तीन दो चार शून्य कोटा पटना एक्सप्रेस, एक दो तीन आठ एक हावड़ा नई दिल्ली, एक तीन शून्य शून्य पाँच और एक तीन शून्य शून्य छः हावड़ा अमृतसर मेल, एक दो तीन दो सात और एक दो तीन दो आठ देहरादून हावड़ा उपासना एक्सप्रेस, एक दो तीन छः नौ और एक दो तीन सात शून्य देहरादून हावड़ा कुंभ एक्सप्रेस, दो शून्य पाँच शून्य तीन और दो शून्य पाँच शून्य पाँच डिब्रूगढ़ नई दिल्ली राजधानी और दो शून्य पाँच शून्य चार और दो शून्य पाँच शून्य छः नई दिल्ली डिब्रूगढ़ राजधानी शामिल हैं। राज्य सरकार करेगी विकास योजनाओं की समीक्षा। योजना एवं विकास विभाग के द्वारा अपने स्तर से तैयारी शुरू कर दी गई है ताकि राज्य सरकार अपने विकास योजनाओं की समीक्षा कर सके। बता दें कि इस संबंध में राज्य योजना से जुड़े सभी विभागों से एक सितंबर तक विस्तृत रिपोर्ट की मांग की गई है। इसको लेकर योजना एवं विकास विभाग के उपनिदेशक अजय कुमार के द्वारा सभी विभागों के अपने मुख्य सचिव, प्रधान सचिव व सचिव को पत्र भेजा जा चुका है। वहीं रिपोर्ट मिलने के बाद विभाग के द्वारा चार सितंबर को अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय की सभागार में संबंधित विभागों के नोडल अधिकारियों के द्वारा बैठक इसकी व्यापक समीक्षा की जाएगी। इस दौरान नोडल अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए जा सकेंगे। मालूम हो कि विभाग की ओर से आठ विभागों से विशेष रिपोर्ट मांगी गई है, जिनमें ग्रामीण कार्य विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, समाज कल्याण विभाग, अल्पसंख्यक कल्याण, एस सी कल्याण विभाग, नगर विकास व आवास विभाग, गृह विभाग व आपदा प्रबंधन विभाग शामिल हैं। ईडी ने जेडीयू एमएलसी राधाचरण सेठ से 9 घंटे तक की पूछताछ। बालू के अवैध खनन और फर्जी तरीके से बालू घाटों का ठेका ले जुड़े करोड़ के घोटाला मामले को लेकर ईडी के द्वारा जेडीयू एमएलसी राधाचरण सेठ से बीते दिन दोपहर से लेकर देर शाम तक लगभग 9 घंटे तक पूछताछ की गई। वहीं उनकी यह पूछताछ आज भी जारी रही। मिली जानकारी के अनुसार एक सितंबर को राधाचरण सेठ के बेटे कन्हैया कुमार से भी ईडी के द्वारा पूछताछ की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा इस साल जून महीने में जेडीयू एमएलसी राधाचरण सेठ के अलग अलग ठिकानों पर छापेमारी की गई थी। वहीं इससे पहले आयकर विभाग के द्वारा भी फरवरी महीने में टैक्स चोरी मामले को लेकर उनके घर छापा मारा गया था। सरकारी स्कूलों की छुट्टियों में कटौती पर एमएलसी नीरज कुमार का बयान। Bihar सरकार के माध्यमिक शिक्षा निदेशक की ओर से पत्र जारी कर राज्य के सरकारी स्कूलों में छुट्टियों की संख्या तेईस से घटाकर ग्यारह कर दी गई है। ऐसे में Bihar की राजनीतिक गलियारों में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। इसी कड़ी में जेडीयू एमएलसी नीरज कुमार के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि स्कूलों की छुट्टियां खत्म नहीं की गई है, बल्कि व्यवहारिक करने के लिए उसमें संशोधन किया गया है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत प्राथमिक विद्यालयों में साल में दो सौ दिन और मध्य विद्यालयों में साल में दो सौ बीस दिनों तक की पढ़ाई आवश्यक है। इसलिए स्कूलों में छुट्टियों को कम किया गया है, न कि धर्म के आधार पर बांटा गया है। उन्होंने कहा कि अगर इसमें भी कोई कमी होगी और सरकार के संज्ञान में कोई बात आती है तो आगे चलकर उसे भी जरूर देखा जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब से विभाग की ओर से ये निर्णय लिया गया है, बीजेपी के द्वारा लगातार नीतीश सरकार के इस आदेश को तुष्टीकरण की राजनीति करार दिया जा रहा। लालू परिवार ने कुछ ऐसे मनाई राखी। पूरे देश भर में आज भाई बहन का त्योहार Rakshabandhan धूमधाम से मनाया जा रहा है। इसी के तहत आज Bihar के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा भी अपनी बहनों के साथ धूमधाम से Rakshabandhan त्योहार को मनाया गया। तेज प्रताप यादव ने अपनी बहनों से गुड़गांव में अपनी कलाई पर रक्षा सूत बंधवाया, जिसकी तस्वीर उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया पर साझा की है। बता दें कि शेयर किए गए तस्वीर में तेज प्रताप अपनी बहनों के साथ नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही इस तस्वीर में वे अपनी बड़ी बहन से आशीर्वाद लेते भी नजर आए। तस्वीर को शेयर करते हुए तेज प्रताप के द्वारा लिखा गया है कि आज भाई बहन का अटूट पावन पवित्र प्रेम का पर्व Rakshabandhan पर मैंने बहनों से गुड़गांव जाकर उनके आवास पर राखी बंधवाया। वहीं दूसरी ओर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की पत्नी और Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के द्वारा भी पटना स्थित अपने आवास पर एमएलसी और विश्वकुमार के चेयरमैन सुनील सिंह को राखी बांधी गई। एशिया कप में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मुकाबला पर Hardik pandya का बड़ा बयान। एशिया कप 2023 में भारत का पहला मुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ 2 सितंबर को होने वाला है। ऐसे में इस मैच को लेकर और इस मैच से जुड़ी भावनाओं को लेकर ऑलराउंडर Hardik pandya के द्वारा एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि एशिया कप ऐसा टूर्नामेंट है जिसमें मैंने देखा है कि इसमें आपके जज्बे और व्यक्तित्व की परख कैसे होती है और साथ ही यह दिखाता है कि आप पानी में कितनी गहराई तक तैर सकते हो। इसलिए मुझे यह सभी चीजें रोमांचित करती हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर भारत और पाकिस्तान दोनों ही टीम फाइनल में पहुंचती है तो लोगों को भारत और पाकिस्तान के बीच तीन मुकाबले देखने को मिल सकते हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव चार आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पाँच रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पाँच दो रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन शून्य रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य तीन रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, नुसरत बनो, उमेश ऋषिदेव, एच के शर्मा, मौसमी, रंगीला भान प्रकाश, गौरा देवी, गुड्डू कुमार, मोहम्मद फहीम, रंजीत मिश्रा, नौसद अंसारी, विपिन वर्मा, अनवर करीम खान, जमशेर आलम, हलीश्वर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने राखी का त्योहार कैसे मनाया? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं।
आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।